Hello everyone, welcome to Magnet Brains. My name is Hemant Ubre. स्वागत किया जाता है आपके अपने चैनल magnet brains पे, जो प्रोवाइड करता है quality education full course content के साथ। जी हाँ, फुल कोर्स कंटेंट, कोई दिक्कत की बात नहीं है सर, 100% कंप्लीट आपको पूरी एजुकेशन प्रोवाइड की जाती है, कोई दिक्कत की बात यहां पे नहीं है। आप सभी जानते हैं magnet brains के दो चैनल है, एक इंग्लिश मीडियम और एक हिंदी मीडियम, दोनों पे 100% क्वालिटी एजुकेशन दी जाती है। इसमें सारे topic wise NCERT solution, MIQs, MCQs, one shot, crash course, DPP और पीवाईक्यूज, साथ ही साथ ई बुक्स, E-Notes. इसकी <coughs> इसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी लिंक भी मिल जाती है, जहां से आप अपने नोट्स को उठा सकते हैं। साथ ही साथ आप जानते हैं magnet brains का हिंदी मीडियम चैनल है, जिसमें cbsE बोर्ड, दिल्ली बोर्ड के अलावा चार स्टेट बोर्ड और भी हैं, जैसे कि MP board, UP board, Bihar board और राजस्थान बोर्ड। इसको भी कवर किया जाता है शानदार और मजेदार तरीके से। कोई दिक्कत की बात नहीं है सर, सब कुछ करवाएंगे। और जो इंग्लिश मीडियम में होता है वही सेम सेगमेंट आपको कहां मिलता है सर? हिंदी मीडियम में आपको मिलता है, कोई दिक्कत की बात नहीं आने वाली। तो सर फाइनली आज क्या है? <coughs> आज चालू हो रहा है आपके ट्वेल्थ का लास्ट चैप्टर, ट्वेल्थ क्लास का लास्ट चैप्टर, जिसका नाम है biomolecules. क्या सर? Biomolecules. सर बायो का मतलब जनरली अपन जीव है ना, यही कहते हैं ना। बायोमोलिक्यूल मतलब अपन इसमें वो बातें करेंगे जो अपने शरीर के अंदर की है, है ना, शरीर के अंदर की है। बेसिकली मैं अपने अंदर की बात करने वाला हूं इसके अंदर, ठीक है। मैं अपने अंदर की बात कर रहा हूं मतलब मैं आप लोग के अंदर की बात कर रहा हूं कि यहां पर कैसे मॉलिक्यूल्स, क्या chemistry अंदर अपन को देखने को मिलेगी। तो ये इस चैप्टर के अंदर की कहानी होने वाली है, जिसमें आज अपन देखेंगे Chapter Overview कि चैप्टर में क्या-क्या पढ़ाऊंगा और किस किस टॉपिक को किस किस तरीके से अपन इसमें कंसीडर करेंगे, वो सारी चीज इसके अंदर मैं बताने वाला हूं। तो सर कोई दिक्कत की बात नहीं है, बस आपको कुछ देर मेरे को थोड़ा ध्यान से सुनना है, तभी अपन को मजा आएगा। मतलब देखो क्या होता है ना, मैं इन दोनों को हमेशा साथ में लेता हूं सर। किसको सर? Chapter Overview और Introduction को। और क्या होता है ना सर, Chapter Overview में क्या बताया जाता है, कौन-कौन से टॉपिक्स को कवर करने वाले हैं, लेकिन उस टॉपिक्स में क्या पढ़ने वाले हैं मैं उसी को Introduction पार्ट में लेके चलता हूं। तो मैं दोनों को साथ में लेके चलता हूं सर, मुझे मजा आता है क्योंकि मैं ये कहता हूं इसके बाद सीधे फर्स्ट टॉपिक पे आता हूं, इसके बाद क्या आता हूं फर्स्ट टॉपिक पे। लेकिन उससे पहले मेरे को कोशिश हमेशा मेरी यही होती है कि भैया मैं इन दोनों वाले पार्ट को कवर करूं एक साथ और बढ़िया और शानदार तरीके से, कि आपको दिक्कत किसी भी टॉपिक में नहीं आनी चाहिए। क्या नहीं आनी चाहिए? दिक्कत किसी भी टॉपिक में नहीं आनी चाहिए। बस इतना मेरा क्या होता है, थोड़ा सा आ, क्या कहना चाहिए, आ, क्या कहना चाहिए, जल्दी बताओ क्या कहना चाहिए, कि बस थोड़ा सा संकल्प होता है कि ये दोनों चीजें आपकी इस टॉपिक में क्लियर हो जाए, Chapter Overview और Introduction. मैंने कहा ठीक है सर। तो सर बायोमोलिक्यूल इंपॉर्टेंट चैप्टर्स में से एक है। दूसरी बात, थोड़े से जैसे कि <coughs> जो बायोलॉजी स्टूडेंट्स होते हैं उनको ये चैप्टर थोड़ा सा ज्यादा प्रिय होता है, क्योंकि क्लास <coughs> इलेवेंथ में वो लोग ये चैप्टर बायोलॉजी में भी पढ़ते हैं। काय में पढ़ते हैं? बायोलॉजी के अंदर। लेकिन मैथमेटिक्स वाले जो स्टूडेंट्स हैं, मैथ्स वाले जो स्टूडेंट्स हैं, वो इस चैप्टर को फर्स्ट टाइम देखने वाले हैं, तो उनके लिए थोड़ा सा ये चैप्टर टफ जाता है। लेकिन मैं कह रहा हूं आपको सिर्फ मेरे साथ प्रेजेंट रहना है, कोई दिक्कत नहीं आने वाली। अगर दिक्कत आ जाए तो बात वाली बात, एकदम चमका फील होगा। बस आप मेरे साथ कर लो सर, मैं आपको कह रहा हूं ना, ऐसी चीजें बताऊंगा क्वेश्चन उससे बाहर नहीं जाने वाला, बिल्कुल ठीक है। बायो वालों को थोड़ा सा अति प्रिय होता है ये, थोड़ा सा बोलना चाहिए, लेकिन ठीक है, याद करने वाली थोड़ी सी चीजें इसके अंदर ज्यादा होती है, लेकिन ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। और मेनली ये बात नहीं होती कि बायो वालों को याद करने वाली चीजों को, बेसिकली बस बात यह है कि इन लोग ने एक बार इस चैप्टर को थोड़ा सा रूबरू कर चुका रहता है, कौन सी क्लास में, क्लास इलेवेंथ बायोलॉजी के अंदर, इसलिए थोड़ा सा तेज चलते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। लेकिन ठीक है, बायो वाले भी अपने ही है तो तेज चलना बनता है। कभी तुम तेज होते हो कैलकुलेशन में, कहीं वो तेज होते हैं, क्या होता है ना, बैलेंस बराबर होते रहना चाहिए, ठीक है। चलिए ओके, तो चलिए अपन आगे देखते हैं क्या क्या इसके अंदर अपन देखने वाले हैं। जैसे सर सबसे पहले अपन देखेंगे सर कार्बोहाइड्रेट, मजा आएगा सर जी, इसमें बहुत नाम देखने वाले हैं आप। इसमें आप देखेंगे मोनोसेकेराइड्स, ठीक है, इसमें आप देखेंगे डाइसेकेराइड्स, आप इसमें देखेंगे पॉलीसेकेराइड्स, आप इसमें देखेंगे ओलिगोसेकेराइड्स। ये सारे टॉपिक्स इसके अंदर आने वाले हैं। और कार्बोहाइड्रेट्स क्या होते हैं ये भी अपन इसके अंदर पढ़ने वाले हैं। कार्बोहाइड्रेट्स इससे बनते हैं ये भी, इसके अंदर अपन कार्बन को देखेंगे, इसके अंदर अपन को कार्बन मिलेगा, हाइड्रोजन मिलेगा, ऑक्सीजन मिलेगा। सर कार्बोहाइड्रेट हमारी बॉडी के लिए बहुत जरूरी होता है, एक तरीके से भैया आपको एनर्जी प्रोवाइड करता है। क्या प्रोवाइड करता है? एनर्जी। तो सर बहुत सारी चीजें अपन इसके अंदर देखने वाले हैं कि सर जी <coughs> जब सुक्रोज बनता है तो कैसे बनता है, इसके अंदर एक इंपॉर्टेंट एक दो लिंकेजेस भी आपको देखने को मिलेगी, कौन कौन सी लिंकेजेस इसके अंदर अपन को देखते हुए मिलती है, तो वो सब अपन पढ़ने वाले। थोड़ा सा अपन स्टार्च का स्ट्रक्चर भी इसके अंदर देखने वाले हैं। स्टार्च सुना है ना आपने कि नहीं सुना है? सेलुलोज, इसका स्ट्रक्चर भी अपन इसके अंदर देखने वाले हैं। सुक्रोज को आप जानते हो, शुगर जिसको कहा जाता है, माल्टोज जिसको आप जानते हो, लैक्टोज आप जानते हो, ये सारे वर्ड्स आपने छोटी छोटी क्लासेस में सुने हुए हैं, तो वो इसके अंदर अपन देखेंगे कि ये किसके अंदर आते हैं। मोनोसेकेराइड्स, डाइसेकेराइड्स, पॉलीगोसेकेराइड्स और ओलिगोसेकेराइड्स किसके अंदर मिलेगा सर। तो ये सारा कार्बोहाइड्रेट्स के अंदर अपन बात करेंगे सर, बढ़िया और शानदार तरीके से, मजेदार और लाजवाब तरीके से, कोई दिक्कत की बात यहां पर नहीं होगी। और अगर मैं बात करूं तो सर जी प्रोटीन, प्रोटीन पे भी बात करनी है। फिर इसके बाद अपन लेके आएंगे एंजाइम्स को, किसको लेके आएंगे? एंजाइम्स को। फिर इसके बाद अपन मिलने वाले हैं विटामिन्स, किससे सर? विटामिन्स। और फाइनली न्यूक्लिक एसिड।
<coughs> फाइनली न्यूक्लिक एसिड। ये सारे टॉपिक्स अपन देखेंगे और यही टॉपिक्स कवर करने अपन को इस चैप्टर के अंदर, जिसका नाम है biomolecules. थोड़ा सा मैं आपको हार्मोन्स पे भी बात करवा दूंगा, ठीक है। वैसे तो हार्मोन का पार्ट बहुत कम है, लेकिन थोड़ा बहुत अपन हार्मोन्स पे भी डिस्कशन जरूर करेंगे, क्योंकि देखना है अपन को कि वो भी अपन को आना चाहिए, नहीं तो अपन को प्रॉब्लम ना हो जाए कहीं पर। तो अपन हार्मोन्स पे भी बात जरूर करेंगे सर, छोड़ेंगे नहीं सर अपन किसी को, ठीक है, छोड़ेंगे अपन किसी को भी नहीं। मैंने कहा ठीक है सर, छोड़ना तो है ही नहीं सर, छोड़ दिया ना तो फिर दिक्कत हो जाएगी, छोड़ दिया तो फिर दिक्कत हो जाएगी बहुत ज्यादा। तो ये सारे टॉपिक्स अपन को इसके अंदर कवर करने हैं। टॉपिक टू बी कवर्ड, पांच मेजर टॉपिक्स हैं, कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स, एंजाइम्स, विटामिन्स और न्यूक्लिक एसिड। हो गया, स्क्रीनशॉट लिया, ठीक है। फिर आगे देखिए, मैंने कहा था ना, ये देखिए हार्मोन्स पे भी थोड़ी बात करेंगे। ये अपन के टॉपिक्स हैं पूरे। <coughs> हार्मोन इतना ज्यादा नहीं है, लेकिन वो पांच बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर जो सबसे इंपॉर्टेंट मैं कहता हूं भाई, इसको लगा डाला तो लाइफ झिंगा लाला। ncert <coughs> से इंपॉर्टेंट कुछ भी नहीं होता सर। ncert मैं कहता हूं ये हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट बुक है chemistry के लिए, सबसे इंपॉर्टेंट बुक है भैया chemistry के लिए, सबसे इंपॉर्टेंट मेरे हिसाब से तो। फिर आता है एमसीक्यूज, जैसे कि मैंने आप लोग को बताया है कि भाई बोर्ड्स में एमसीक्यूज का वेटेज बढ़ रहा है और वो लोग चाह रहे हैं कि इसी तरीके के क्वेश्चंस को डाला जाए, तो ये सारी चीजें। उसके बाद एमआईक्यूज, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जिस जिस टॉपिक से सारे तरीके के क्वेश्चंस बन सकते हैं वो सारे करवाए जाते हैं भैया यहां पर, बिल्कुल। और उसके बाद कंप्लीट चैप्टर रिवीजन, जिसको अपन सीसीआर भी बोलते हैं, और इसका एक और नाम जो बार-बार बोला जाता है शायद वन शॉट के नाम से भी, तो वो भी करवाते हैं अपन। कुछ ऐसा नहीं है जो आपको यहां पर छोड़ा जाता है। 100% क्वालिटी एजुकेशन 100% चीजों के साथ आपको दी जाती है। अब आप बताइए सर, इससे ज्यादा और क्या होगा, इससे ज्यादा और क्या चीज होने वाली है? मेरे हिसाब से तो इससे ज्यादा कुछ भी नहीं होने वाला, मेरे हिसाब से तो इससे ज्यादा कुछ भी नहीं होने वाला है, बिल्कुल 101%। जल्दी नोट डाउन करके देखिए, जल्दी जल्दी जल्दी, बिल्कुल शानदार तरीके से जल्दी नोट डाउन करेंगे, मजा आ जाए सर। बिल्कुल ऐसा नहीं है कि सर दिक्कत की बात होनी चाहिए, 100% चीजें कवर होनी चाहिए। डन, पक्का? जल्दी स्क्रीनशॉट लो इसका, इसका जल्दी स्क्रीनशॉट लो, फटाफट स्क्रीनशॉट ले लो, फिर अपन बात करते हैं।
हो गया डन ना? आगे बढ़ो, आगे बढ़ जाऊं पक्का? आप लोग बताओ क्या करना है, जल्दी बोलो। डन, ठीक है। अब Introduction में मैंने अभी आपको यही बताया सर, जैसे कार्बोहाइड्रेट, भैया ये बहुत बड़ा टॉपिक होता है, मतलब ये एक बार में खत्म नहीं होता है, इस पर बात करनी होती है। पहली बात तो कार्बोहाइड्रेट्स पे मैं <coughs> बात करूंगा, तीन चीजें हमें इसके अंदर मिलती है। अब क्या रेशियो होता है, कैसा होता है, मैं आपको तभी बताऊंगा। कार्बोहाइड्रेट्स के टाइप भी काफी होते हैं, मैंने आपको बताया, मैं तो जनरली दो चार टाइप्स ही आपको बता रहा हूं, जैसे कि मोनोसेकेराइड्स, ठीक है, डाइसेकेराइड्स, ठीक है, फिर पॉलीसेकेराइड्स, ठीक है, फिर ओलिगोसेकेराइड्स, ठीक है। ये मतलब जब इनको पानी में घोलते हैं तो ये एक से ज्यादा यूनिट्स मिलते हैं, उसके बिहाफ में अपन इनको डिवाइड करते हैं, इन्हीं को अपन कहते हैं टाइप ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स। मैंने कहा ठीक है। इसके अंदर <coughs> जैसे कि आप ग्लूकोज के बारे में पढ़ते हो सर, एक लिंकेज भी पढ़ोगे, ग्लाइकोसिडिक लिंकेज, उसी से थोड़े से आपके जो कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं वो लिंक होते हैं। फिर आप पढ़ोगे सुक्रोज, जिसको अपन शुगर के नाम से जानते हैं, इसका स्ट्रक्चर पढ़ेंगे। सर जी लैक्टोज आपने सुना होगा बचपन में, उसका स्ट्रक्चर पढ़ेंगे। माल्टोज आपने सुना होगा, उसका स्ट्रक्चर देखने वाले हैं। स्टार्च आपने सुना हुआ है, उसका स्ट्रक्चर देखेंगे। उसके अंदर दो कंपोनेंट होते हैं सर जी, वो कौन कौन से होते हैं, कौन सा वाटर सॉल्युबल है, वाटर इनसॉल्युबल है, वो आएगा। फिर आप उसके अंदर देखोगे सेलुलोज, ये क्या होता है ये भी अपन देखेंगे भाई। ये सारी चीजें अपन को इसके अंदर देखनी है, बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं ये सब। तो ये सब कार्बोहाइड्रेट के अंदर पढ़ना है सर। बड़ा टॉपिक है कार्बोहाइड्रेट और इंपॉर्टेंट टॉपिक है सर। अरे मैं आपको डायरेक्ट बताऊंगा कि कौन कौन से क्वेश्चंस आते हैं। ये कुछ रिएक्शंस भी देता है, चार से पांच रिएक्शन इसकी इंपॉर्टेंट हैं, वो भी अपन को देखनी है। मैं आपको ग्लूकोज और स्ट्रक्चर के, ग्लूकोज और फ्रक्टोज वगैरह इनके साइक्लिक स्ट्रक्चर भी पढ़ाऊंगा, पायरोन, पायरोनोज और अपने फ्यूरेन वगैरह, ये सारे साइक्लिक स्ट्रक्चर्स भी अपन इसके अंदर पढ़ेंगे। तो सर सबसे बड़ा अगर आप देखें तो सर कार्बोहाइड्रेट ही होता है। अगर इसको निपटा दिया तो ये समझ लो 40% चैप्टर खत्म हो गया। कितना खत्म हो गया सर? 40% चैप्टर खत्म हो गया। और 40% भाई ह्यूज वेटेज रखाता है। 40% मतलब ह्यूज वेटेज। कैसा सर? ह्यूज वेटेज होता है सर जी, क्या 40%। मैंने कहा ठीक है, अच्छी बात है, 40% मायने रखाता है सर, बिल्कुल मायने रखाता है। तो ये चीज अपन को देखने को मिलती है कार्बोहाइड्रेट्स के अंदर, जो कि अपन पढ़ेंगे। जल्दी लो स्क्रीनशॉट, ठीक है। इसके बाद आता है हमारा प्रोटीन्स। सर प्रोटीन्स जो होता है ये भी बहुत खतरनाक चीज है। किससे बनता है आप देखोगे सर जी, अमीनो एसिड से। सर आपकी पूरी बॉडी प्रोटीन से बनती है। और सर ये बहुत ज्यादा ऐसा बोलना चाहिए एफिशिएंट होता है सर जी। मतलब एफिशिएंट क्या कहना चाहते हो सर? बहुत ज्यादा डिपेंडेंसी करता है पीएच पे और टेम्परेचर वगैरह पे।
पीएच पे और टेम्परेचर पे। अगर आपने पीएच और टेम्परेचर में छेड़छाड़ी करी तो प्रोटीन गुस्सा हो जाता है भैया, कहता है नहीं बनूँगा। प्रोटीन के भी कई सारे स्ट्रक्चर्स होते हैं, अपन ने बात करा है primary structure, secondary structure, tertiary structure और आपका क्वाटरनरी स्ट्रक्चर। इसके बाद जाके प्रोटीन तैयार होता है। फिर इसके अंदर आपको पढ़ने को मिलेगा दो तरीके के अमीनो एसिड्स। ये अमीनो एसिड्स क्या होते हैं? मोनोमर। इससे तैयार होता है क्या? <laughs> प्रोटीन। एक होते हैं एसेंशियल अमीनो एसिड्स, अब ये क्या होते हैं वो देखेंगे, और एक होता है नॉन एसेंशियल अमीनो एसिड्स। ये सब अपन देखने वाले हैं। फिर इसमें एक और इंपॉर्टेंट चीज पढ़ते हैं, डीनेचुरेशन ऑफ प्रोटीन। अब ये क्या होता है भाई? ये सारे बड़े-बड़े अच्छे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं और इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जो कि अपन इस चैप्टर के अंदर देखेंगे। सर पूरे प्रोटीन का स्ट्रक्चर दिखाऊँगा। प्रोटीन जिस बॉन्ड से बनता है उसको पेप्टाइड बॉन्ड कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पेप्टाइड बॉन्ड। मतलब अमीनो एसिड्स जुड़ते जुड़ते प्रोटीन बनता है, तो जुड़ने के लिए एक बॉन्ड लगता है जिसको अपन कहते हैं पेप्टाइड बॉन्ड। क्या कहते हैं sir ji? Peptide bond. Peptide bond के जुड़ने से आपका अमीनो एसिड्स के बीच में पेप्टाइड बॉन्ड जुड़ता है, तब जाके आपका क्या तैयार होता है? प्रोटीन्स। तो हमने कहा कई सारे प्रोटीन्स अपन इसके अंदर देखेंगे। प्रोटीन्स के भी टाइप होते हैं, एक होता है ग्लोबुलर प्रोटीन और एक होता है फाइब्रस प्रोटीन। जैसे कि क्रेटिन सुना होगा आपने, इंसुलिन वगैरह सुना होगा, ये सब आपके प्रोटीन के टाइप्स होते हैं जो अपन इसके अंदर पढ़ेंगे सर। बढ़िया और शानदार तरीके से पढ़ेंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं होगी। जल्दी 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 <coughs> जल्दी जल्दी जल्दी, कोई तकलीफ वाली बात नहीं है। बढ़िया तरीके से, शानदार तरीके से, मजेदार तरीके से, कोई दिक्कत की बात यहां पर नहीं है। तो ये प्रोटीन भी अपन इसके अंदर देखने वाले हैं। चलो फिर आता है अपना एंजाइम्स। सर एंजाइम्स मतलब, एंजाइम्स मतलब बायोलॉजिकल कैटलिस्ट। भैया आपकी बॉडी के अंदर, आपकी बॉडी के अंदर कई सारी रिएक्शंस कराते हैं, कई सारी रिएक्शंस होती है, उन रिएक्शन को भी फास्ट कराना होता है, तो वहाँ पर सर जी एक बायोलॉजिकल कैटलिस्ट होता है जिसको अपन कहते हैं एंजाइम्स। इनके मात्र होने से वो रिएक्शन बहुत जल्दी हो जाती है, नहीं तो सर आपकी रिएक्शनों को सालों साल लग जाएगा। पता चल रहा है आज खाना खा रहे हैं और खाना डाइजेस्ट दो चार साल में हो रहा है। बात समझ रहे हो? अगर आपके पास एंजाइम्स नहीं होंगे तो कई सारे इंपॉर्टेंट एंजाइम्स हैं जो कि अपन इसके अंदर अच्छे तरीके से पढ़ते हैं। इंपॉर्टेंट चीजें हैं सर ये बहुत ज्यादा। तो एंजाइम्स जो टॉपिक है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है आपके पॉइंट ऑफ व्यू से जब अपन biomolecules देखते हैं, तो इसको हल्के में नहीं लेना। अच्छा, इसके बारे में थोड़ी ज्यादा बातें मैं चैप्टर के अंदर ही करूँगा, इसके बारे में थोड़ी ज्यादा बातें मैं चैप्टर के अंदर ही करूंगा, अभी नहीं। बस याद रख लो, जैसे हम बाहर की रिएक्शन में कैटलिस्ट लेके आते हैं जो रिएक्शन को फास्ट कर देता है, वैसे ही हमारी बॉडी के अंदर भी बायोलॉजिकल कैटलिस्ट होते हैं, that are enzymes, जो रिएक्शन को फास्ट करते हैं और हमारी बॉडी का काम आसान कर देते हैं। ठीक है सर, तो इसके अंदर अपन ने क्या-क्या देख लिया। अब आते हैं अपन किस पे, विटामिन। चलिए तो विटामिन देख लें। बिल्कुल सर विटामिन देख लेते हैं, क्या है, बढ़िया चीज है कि मजेदार है कि नहीं, सब देख लेते हैं। चलो तो विटामिन पे बात करते हैं सर। आप बेटा देखो, विटामिन जो होते हैं हमारी बॉडी के लिए बहुत जरूरत होते हैं सर। ऐसा नहीं है कि अपन को बहुत सारा चाहिए, लेकिन इसकी एक लिमिटेड क्वांटिटी हमारी डाइट में होनी चाहिए, जरूरी होते हैं। कई सारे विटामिन होते हैं, आपको पता होगा। विटामिन आप लोग जानते हो ए होता है, बी होता है, है ना, सी होता है, डी होता है, ई होता है, के होता है। ऐसे कई सारे विटामिन अपन पूरे के पूरे देखते हुए चलते हैं। ठीक है, ये सारी चीजें होती है आपके, विटामिन सी, विटामिन डी, ये सब कुछ। इसमें से कुछ होते हैं फैट सॉल्युबल विटामिन, मैं पढ़ाऊंगा आपको। फैट सॉल्युबल होते हैं कुछ के कुछ, और कुछ होते हैं आपके वाटर सॉल्युबल विटामिन। ये सब अपन इस चैप्टर के अंदर देखने वाले हैं, बढ़िया और मजेदार तरीके से। आपको टेंशन नहीं लेना है, आपको डरना नहीं है। कुछ फैट सॉल्युबल्स होते हैं और कुछ आपके वाटर सॉल्युबल्स होते हैं। ये अपन को देख के चलना है बढ़िया तरीके से, जिसमें मजा आएगा और शानदार लगेगा एक नंबर तरीके से। ठीक है, तो अपना हो गया ए हो गया, बी हो गया, सी हो गया, डी हो गया, ई हो गया, के हो गया, ये सारे अपने विटामिन अपन को देखने हैं बढ़िया और शानदार तरीके। मैंने कहा ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, मैंने कहा कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। फिर आता है सर अपने पास ये विटामिन अपन देख लेंगे, सारे देखेंगे, सारे पढ़ेंगे बढ़िया तरीके से। फिर आता है हमारा nucleic acid. Sir nucleic acid पढ़ना जरूरी है। इसमें दो इंपॉर्टेंट है, एक है आपका डीएनए और एक है आपका <coughs> आरएनए। सर ये बड़ा टॉपिक है, इस टॉपिक को तो आपको देखना ही पड़ेगा सर। डीएनए और आरएनए ये टॉपिक बड़ा है सर, इस पे अपन को ध्यान देना बहुत जरूरी है, क्योंकि ये ध्यान देना इसलिए जरूरी है तभी अपना काम हो पाएगा, नहीं तो अपना काम नहीं होने वाला। ये मैं आपकी बात मानता हूं। ठीक है, डीएनए और आरएनए बहुत ज्यादा जरूरी है। ठीक है, आप जानते हैं ना डीएनए का क्या काम है सर, है क्या नहीं? हमारे बॉडी, एक बॉडी दूसरे, हमारे जो भी होते हैं डीएनए बिल्कुल सेम, डीएनए टेस्ट आपने सुना होगा, आरएनए पूरा स्ट्रक्चर देखेंगे sir, double helix structure, single strand, double strand, ये सब कुछ बहुत सारी चीजें देखने को मिलेगी। ए adenine, guanine, cytosine, cytosine, thymine, ऐसे कई सारे नाइट्रोजनस बेस मिलने वाले हैं, न्यूक्लियोटाइड्स, न्यूक्लियोसाइड्स, ऐसे बहुत सारे टर्म्स अपन इसके अंदर पढ़ेंगे। किसके अंदर? न्यूक्लिक एसिड के अंदर। तो सर मैं कह रहा हूं ना, इस चैप्टर में बहुत कुछ मिलेगा और दमदार मिलेगा सर।
तूफान मचा देगा, ऐसी चीजें इसके अंदर मिलने वाली है सर। एकदम बोले तो झकास तरीके से आपको चीजें मिलने वाली है। कैसी मिलने वाली है? झकास तरीके से चीजें मिलने वाली है, कोई दिक्कत की बात इसके अंदर आपको देखने को नहीं मिलने वाली है। डन डना डन डन, एकदम डन डना डन डन, ठीक है, क्लियर है क्या बोल रहा हूं? तो बिल्कुल आपको बस चीजों पे ध्यान देना है और बढ़िया तरीके से काम करना है, अपने आप काम हो जाएगा, ठीक है, डन। अब इसके बाद जो एक है हार्मोन, जो मैंने अभी आपको बताया था, इसके बारे में भी सर आपकी बॉडी में हार्मोन्स बहुत जरूरी होते हैं सर, कई सारी एक्टिविटीज, बहुत कुछ। अच्छा, ये आपका वैसे इतना इंपॉर्टेंट पार्ट नहीं है biomolecules के अंदर, क्यों नहीं है सर? ऐसा क्यों? क्योंकि बेटा इसके बारे में लिमिटेड है, मतलब मैं अगर आपको बोलूं ना तो इस पे क्वेश्चंस भी नहीं आता आपके 12th में, इस पे कोई भी क्वेश्चंस नहीं आता। लेकिन इसका मतलब ये थोड़ी है कि आएगा नहीं, आ सकता है, बिल्कुल बिल्कुल पूछ सकता है हार्मोन के ऊपर, कितने हार्मोन, कौन कौन से पॉपुलर हार्मोन, पॉपुलर, हाँ बहुत सारी चीजें होती है सर, अपन देखेंगे, काफी चीजें हैं इसके अंदर जो अपन को देखना है। तो ये सर बस ब्रीफली डिस्कशन था, introduction टाइप था कि आपको थोड़ा सा चीजों को समझ में आ जाए कि क्या-क्या आपको इसमें पढ़ना है। इसीलिए मैंने आपको थोड़ा सा पीछे बता दिया कार्बोहाइड्रेट्स क्या होते हैं, कितनी चीजें पढ़नी है, प्रोटीन में क्या होता है, कितनी चीजें पढ़नी है, <coughs> एंजाइम्स में क्या होता है, उसमें कितनी चीजें पढ़नी है, विटामिन्स में क्या होता है, विटामिन्स में कितनी चीजें पढ़नी है, न्यूक्लिक एसिड और अपना हार्मोन्स बहुत जरूरी होता है। इसीलिए मैं आपको बोला था ये सब आपको पता होना चाहिए बढ़िया और शानदार तरीके से, बिल्कुल। तो यहां से अपना चैप्टर अब चलेगा ऊपर की तरफ, और जिसमें पहला टॉपिक जो आपको कल मैं दिखाऊंगा वो रहेगा क्या सर? कार्बोहाइड्रेट। तो सर कार्बोहाइड्रेट पे बात करेंगे सर, सबसे बड़ा टॉपिक है ये सर। एक कार्बोहाइड्रेट बड़ा है, प्रोटीन बड़ा है और न्यूक्लिक एसिड बड़ा है, ये तीन बड़ी हैं, बड़े हैं। बाकी एंजाइम्स, विटामिन्स, हार्मोन्स ये बहुत छोटा है, लेकिन सबसे बड़ा पार्ट जो है वो कौन है? कार्बोहाइड्रेट, जिस पे अपन को डिस्कशंस करने हैं, बहुत तगड़े डिस्कशंस करने हैं। तो क्लियर हुआ? डन, पक्का? बिल्कुल। तो आपको बस बने रहना है मेरे साथ रोज, एक तरफा काम हो जाएगा, मजा आएगा शानदार और मजेदार तरीके से। <coughs> एक बात जरूर, जो भी आज फर्स्ट टाइम आया हो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे आपको recorded lectures, live lectures timely पता चलते चले कि कब आने वाले हैं और कितने बजे आने वाले हैं। क्योंकि सर हर टीचर पूरी जान से लगाए, पूरा दिमाग लगा रहा है कि आपको कितने बढ़िया तरीके से कितनी बढ़िया एजुकेशन आपको दे सके। आप सभी जानते हैं Magnet Brains के दो चैनल हैं, एक इंग्लिश मीडियम और एक हिंदी मीडियम। बिल्कुल सर, जिसमें अपन बात करें इंग्लिश मीडियम की, तो इंग्लिश मीडियम में दो चीजें, एक cbsE बोर्ड और एक दिल्ली बोर्ड, दोनों कवर करवाया जाता है। वहीं अगर मैं बात करूं Bihar board, <coughs> UP board, MP board और राजस्थान बोर्ड, इनको भी पूरा कवर किया जाता है शानदार और मजेदार तरीके से। फिर इसके बाद सर जी वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश, बढ़िया और शानदार, एक तरफा कोई दिक्कत की बात नहीं होने वाली, ठीक है। E-Notes, ई बुक्स, ये दोनों चीज आपको यहां करवाई जाती है बढ़िया और शानदार तरीके से। साथ ही साथ वॉच 100% फ्री। एक और चीज, हाई क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड की जाती है। कैसी sir? High quality education provide की जाती है, जिसमें अगर अपन देखें तो Magnet Brains के चैनल पे भी, चैनल पे तो आप देखते ही हैं, Magnet Brains की वेबसाइट पे जाके भी आप सारे के सारे लेक्चर्स का लुत्फ उठा सकते हैं, बढ़िया और शानदार। एड फ्री रहेगा, कोई एड नहीं मिलेगा, बढ़िया प्लेलिस्ट के फॉर्म में मिल जाएगा, लेकिन ये चीज तो आपको यूट्यूब पे ही मिल जाएगी। बस बेटा डिस्ट्रैक्शन नहीं, बिल्कुल पढ़ाई करना है। शानदार चैप्टर है, मजा आएगा इस चैप्टर में। कैसा मजा आएगा इस चैप्टर में शानदार तरीके से। बाकी अगर कोई दिक्कत हो तो बताइएगा जरूर, फिर अपन इसको आगे बढ़ेंगे और शानदार तरीके से खत्म करेंगे। तब तक के लिए bye bye, thank you so much, जय हिंद।